Sirshree द्वारा विशेष संदेश, your path to profound transformation.
आप सबको शुभेच्छा, Happy Thoughts. योगा दिवस मनाना है तो कैसे मनाया जाए? लोग जब तक आकार में कुछ देखते नहीं है तब तक वे मना नहीं पाते। कोई भी दिवस मनाना हो तो उसका आकार क्या हो, और आकार नहीं दिखता है तो वे मना नहीं सकते। इंसान के बुद्धि की लिमिटेशन है, इसलिए स्व अनुभव इतना अनोखा, अद्भुत, कठिन जान पड़ता है कि लोग विश्व में इतनी यात्राएं करते हैं कि हम योगा डे मनाएं, और जब योगा डे नहीं मना पाते हैं मगर मनाना ही है तो वो कैसे योगा डे मनाते हैं? कमर कसकर कसरत, कमर कसकर कसरत का आयोजन करते और कहते हैं योगा दिवस मनाया। रियल योगा डे किस लिए बना? कोई भी बड़ा त्योहार, कोई भी बड़ा आयोजन होता है, आध्यात्मिक आंदोलन होता है, तो उसका आकार क्या है लोग पूछेंगे, और सभी की बुद्धि में बिना आकार कुछ बैठता नहीं है। तो क्या दिखाया जा सकता है वह दिखाया जाता है, और बाद में जो दिखाया जाता है वही सत्य मान लिया जाता है। ये नहीं समझा जाता है कि ये मजबूरी में दिखाया गया है, क्योंकि निराकार समझ में नहीं आता। तो रिप्लेसमेंट किससे करें? कोई ना कोई आकार लेकर दिखाया जाएगा कि ये है योगा डे। योगा डे का एक्चुअली अर्थ क्या है कुछ लोगों को समझ में आया होगा। योगा डे का अर्थ है आत्म साक्षात्कार डे।
मगर इस शब्द से बहुत दूर है योगा डे मनाने वाले। आत्म साक्षात्कार दिवस मनाना है, वर्ल्ड सेल्फ रियलाइजेशन डे, जागतिक जगत का योगा डे, आत्म साक्षात्कार दिवस। तो वो कैसे मनाया जाए? अगर लोगों से पूछा जाए तो वो क्या-क्या जवाब देंगे कि इसका चित्र क्या बनेगा, रिप्रेजेंट किससे होगा, तो क्या दिखाया जाए, लोग क्या कर रहे हैं। आत्म साक्षात्कार में अगर ये मनाया जा रहा है दिवस तो लोग क्या कर रहे होंगे? तो ये तो आंतरिक घटना है, वो तो पता नहीं चलेगी। तो उसकी जगह पर क्या दिखाया जाए? तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या दिखाया जाएगा, लोग ध्यान कर रहे हैं, मगर वो तो फिर मेडिटेशन डे हो जाएगा, समझेगा ही नहीं। और मेडिटेशन डे मनाया जाता है विश्व में। तो आत्म साक्षात्कार तो फिर भी समझ में नहीं आया, लोग कुछ अलग ही समझ लेंगे। तो योगा डे मनाना है, योग दिवस, योग यानी जहां अंदर योग हुआ, पहली बार पता चला कि अपना होना, आत्म साक्षात्कार, कि एक्चुअली यह मैं हूं, शरीर की वजह से इसे मैं जान पा रहा हूं, इसलिए शरीर को धन्यवाद है। अब इसको मनाना है तो शरीर से ही मनाना पड़ेगा, मगर कैसे मनाया जाए? तो चित्र क्या बनेगा, क्या किया जाए, उस दिन लोग क्या कर रहे हैं कि कुछ भी दिखाया जाएगा वापस असली बात तो लोग भूल ही जाएंगे, कोई और चीज आ जाएगी। तो योगा, योग जो परम आध्यात्मिक शब्द था वो कमर कसकर कसरत, हठ योग को योग दिवस समझा गया। मगर आप समझ रहे हैं कि किस बात की ओर इशारा किया गया है, ये कितना महत्वपूर्ण दिवस है। और सभी अलग-अलग आसनों में बैठकर चित्र निकलवाएंगे और डिक्लेयर करेंगे हमने योगा डे मनाया।
यानी संपूर्ण स्वास्थ्य से ध्यान हटाकर शारीरिक स्वास्थ्य पर ध्यान लाकर योगा डे मनाया गया। तो ये प्रतीक हो गया, चलो ठीक है, इस तरह मनाया जाए, कोई दिक्कत तो नहीं है, मगर याद रहे कि ये किस चीज़ के लिए मनाया जा रहा है। आत्म साक्षात्कार का दिवस पतंग उड़ाकर मनाते हैं आप तो मनाएं, मगर याद रहे कि ये किस बात की ओर इशारा किया गया है। असली बात याद है तो जैसे भी आप मनाते हो कोई दिक्कत तो है नहीं, आपको वही चीज़ याद आए, असली बात याद आए और उस लक्ष्य के लिए लोगों को प्रेरित किया जाए। श्रवण सेवा भक्ति क्या होती है, उसकी महिमा क्या है, वह लोगों में बिठाई जाए। ध्यान, ऑनेस्ट मनन और सत्य का पठन, इस त्रिकोण में लोगों को प्रेरित किया जाए। अपनी दिनचर्या में इन सब चीज़ों को वापस से लाया जाए जिनके जीवन में ये नहीं है, सत्य पठन नहीं हो रहा है, ऑनेस्ट कंटेम्पलेशन नहीं है और ध्यान में कुछ पल बैठते नहीं हैं, तो उन्हें प्रेरित किया जाए। तो योग डे सही माने में मनाना शुरू हुआ और ये इतना ऊंचा अर्थ रखता है, ये सभी को पता चले। तो आप सुन रहे हैं, समझ रहे हैं कि कैसे इस दिवस को मनाया जाना चाहिए था, जो था आत्म साक्षात्कार का दिवस। आहा में, अनुभव में, अपने होने के एहसास में समर्पित मन के साथ जो अवस्था आती है, उस अवस्था को सेलिब्रेट करने के लिए, उसका उत्सव मनाने के लिए ये खबर बाकी लोगों तक भी पहुंचे कि नींद, जागरण, स्वप्न अवस्था के परे भी एक अवस्था बॉडी में डिज़ाइन की गई है। सिर्फ उसी का ही यूज़ नहीं होता है, बाकी रोज़ लोग नींद भी लेते हैं, रोज़ सपने भी देखते हैं, रोज़ जागृत अवस्था में अपने कार्य करते हैं, मनोरंजन करते हैं, आजीविका कमाते हैं।
सेलिब्रेट करते हैं प्रेम, सेलिब्रेट करते हैं रिश्तों में आनंद, मगर एक चीज़ सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं, स्वतंत्रता अपनी। इन सब में रहते हुए भी आप कैसे बाहर हो? तो कोई भी परतंत्रता नहीं है, केवल आभास है, केवल बिलीफ है कि शरीर से मुझे मेरा एहसास हो रहा है तो मतलब मैं शरीर हूं। लॉजिक ऐसा बैठ गया है, इसी के द्वारा ही अपना अनुभव हो रहा है ना, तो यही मैं रहूंगा और कौन रहूंगा। तो कुल मिलाकर कुछ लोगों को लेकर इंसान अपने आप को शरीरों में अटैच पाकर जीवन जीता है। योगा डे मनाएगा तो पता चलेगा कि ये आभास है, बंधन में हो ये आभास है, ये लग रहा है। तुम किसी भी क्षण मुक्ति की घोषणा कर सकते हो। आप कौन हो इसे जानकर जब चाहो तब आप मुक्ति में आनंद ले सकते हो या मुक्ति में अपनी समस्याओं को सुलझते हुए देख सकते हो। तो योग का इतना गहरा अर्थ इसे कैसे मनाया जाए? अब इसका चित्र बनाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या बनाया जा सकता है? लाफिंग बुद्धा, आत्म साक्षात्कार के बाद क्या हंसी आएगी? एक बड़ा धोखा, एक बहुत बड़ी गलतफहमी दूर हो गई तो क्या होगा तुरंत? जब भी कोई बड़ी गलतफहमी दूर होती है तो क्या होता है? <laughs> एक इंसान टब में नहा रहा था, यूरेका हुआ, <laughs> उठ के भागा, कपड़े ही नहीं पहने, ऐसे ही भागा, यूरेका। तो लाफिंग बुद्धा क्या हंस रहा है, गलतफहमी दूर हो गई। तो कैसे मनाया जाना चाहिए कि लोग सब हंस रहे हैं वर्ल्ड में, आज सब हंसने वाले हैं। <laughs> मगर उसको भी लोग नहीं समझ पाएंगे, कहेंगे लाफ्टर डे है। <laughs> गलतफहमी दूर होने के बाद जो लाफ्टर आता है, ये वो लाफ्टर डे है।
हीलिंग का सरल अर्थ है भावनात्मक, मानसिक तथा शारीरिक तरीके से भी अच्छा महसूस करना। हीलिंग पाने के लिए emotional freedom technique, EFT, acupuncture, Bach flower therapy जैसे अनेक मार्ग हैं। और जब बात इनर हीलिंग की आती है तो ध्यान एक शक्तिशाली उपाय है। अतः हमारे अंदर जाने अनजाने में दबी हुई ऐसी कई सारी बातें हैं जिनकी डीप हीलिंग के लिए SIRSHREE निर्मित Spiritual हीलिंग कैंप, शरीर, मन, स्वास्थ्य की अदृश्य विधियां, experience inner healing through meditation, इस 2 दिवसीय निवासी रिट्रीट का जरूर लाभ लें। यह शिविर होने जा रहा है मनन आश्रम पर। ध्यान की शक्ति से शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य की दौलत पाने के लिए आज ही Spiritual हीलिंग कैंप के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करें। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। धन्यवाद। Happy Thoughts. इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे Happy Thoughts Tejgyan और SIRSHREE Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।